आइसी सी विशुकप दो हजार तेईस का सत्तरहवा मुकाबला भारत और बांगला देश के बीच पुने के स्टेडियम में खेला जा रहा है आपको बता दें कि इस मैच के लिए भारती फैंस की फीड उमड पड़ी है इस पुने के स्टेडियम में फैंस का ताता लगा हुआ है लेकिन इन सब के बीच एक बड़ी खबर निकल कर सामने आई है कि मैच के टिकेट न मिलने के कारण कई क्रिकेट प्रेमी नाराज हुए है इसके अलाबा ब्लैक में टिकेट बेची जा रही थी जिहां ये बड़ी खबर निकल कर सामने आई है कि भरत और बंगलदेश के मैच की टिकेट ब्लैक में बेची जा रही थी पुलिस ने गुत सुचना के अधार पर दो दलालों को गिरफतार किया है जिहां पुने की पिपरी चीचवार पुलिस ने कारवाई करते हुए दो दलालों को गिरफतार किया है जो मैच की टिकेट ब्लैक में बेच रहे थे बताया जा रहा है कि बारह सु रुपए की टिकेट 12,000 रुपे तक में ये दलाल मौके पर मौजूद रहकर बेच रहे थे और पुलिस नहीं ने गरफतार कर लिया है